जैहिं जैभारत वंदे मात्रम आप इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से अंतरजनपदी अस्तबादला में विद्याला आवंटन में आने वाले विभिन विसंगतियों को निम्न निमा अनुसार कारवाई करने के संबंध में दिर्षा निर्देश जारी हो चुका है आप विद्याला आवंटन में अगर किसी प्रकारी की विसंगति है तो उससे संबंधित क्या नियम है और उसकी कारवाई कैसे की जाई इसके लिए दिर्षा निर्देश जारी कर दिया गया तो आएज जानकारी हासिल करते हैं कि आखिर वो कौन से विसंगतिया है और उनका क् करते हैं विसंगतियों पे डारर्क हम सीधे आते है और उसमें बात करते हैं कि विसंगति करमांक एक में दिया गया है कि अध्यापक को अस्थानांतरन के फल्सरूप आवंटित जन्पद में ज्येश्ठता क्रम में नीमनोवत करमांक पर रखा जाएगा ये अध्यापक स्वेक्छा से अन्य जन्पदों में अस्थानांत्रित होकर जा रहे हैं और पदुन्नत स्वेक्छा से छोड़ रहे हैं अतह इन अध्यापकों से इस आश्य का शफत पत्र अनिवार रूप से प्राप्त कर लिया जाए कि मैं भली भात अउगत हूं कि दूसरे जन्पद में स्वेक्छा से अस्थानांत्रित होकर जा रहा या रही हूं अतह पदुन्नत का लाव मुझे प्राप्त नहीं होगा तथा उस जन्पद में मैं जाने पर सहाएक अध्यापकों की जे श्ठता सूची में मुझे निम्न क्रम में रखा जाएगा और मैं भविश्व में पदोन्नत पाने के लिए तथा जे श्ठता सूची में उच्च क्रम में रखे जाने हे तु कोई प्रयास नहीं करूंगा करूंगी एममानी नयालय का सरण मेरे द्वारा नहीं लिया जाएगा तो पहले विशंगती में आपने सिंपल तरीके से उस एफिट डेफिट की बात समझें जिसमें आप किसी भी जन्पद में अगर अस्थानांत्रित होकर जाते हैं तो आप उस जन्पद में नए माने जाते हैं सबसे निचले करम में आपकी जेशता सिनियर्टी रखी जाएगी इसके अलावा आप वहाँ पर किसी भी प्रकार का अपने सर्विस पीरियट को दावा देते हुए आप वहाँ पर मोशन की मांग नहीं कर सकते तो आपने इतनी बात इसमें समझी दूसरी जो विसंगती है करमांक तूपे कि ग्रामिर छेत्र में पद इस्थित अध्यापकों द्वारा नगर छेत्र में कार्यत्र होना आवेदन पत्र में अंकित करने के कारण उनका अस्थानांत्रन नगर छेत्र में हो गया उलेखनी है कि अस्थानांत्रन हेत्व आवेदन करने के पश्चात उनके आवेदन पत्र को संबंधित वेशिक शिक्षा अधिकारी द्वारा सत्यापित किया जाता है इस इस्थिती में सहायक अध्यापकों द्वारा गरामीर छेत्र के अस्थान पर नगर छेत्र अंकित किये जाने पर संबंधित वेशिक शिक्षा अधिकारी द्वारा आवेदन पत्र को सत्तापित नहीं किया जाना चाहिए था इस संबंधित वेशिक शिक्षा अधिकारी से अस्पश्टी करण पराप किया जाया संबंधित वेशिक शिक्षा अधिकारी से एक परमानपत्र ले लिया जाय कि उक्त अध्यापक मूलतय गरामीर छेत्र में तैना थे अथवान नगरी छेत्र में तैना थे उक्त प्रमानपत्र बेश्रिक शिक्षादिकारी द्वारा दो दिन के भीतर अनिमार रूप से उपलब्ध कराया जाएगा जो अध्यापक मूलत गरामीर छेत्र में तैनात थे वे गरामीर छेत्र में जाएंगे तथा जो नगरी छेत्र में तैनात थे उनकी तैनाती अस्थानांत्री जन्पत के नगरी छेत्र में ही की जाएगी इस संबंध में बेशिक शिक्षादिकारी से प्रमान पत्र प्राप्त कर आप द्वारा NIC को सूचना उपलब्ध कराई जाएगी तो इस तरीके से दूसरे में बिसंगतियों के करमान में आप सिंपल तरीके से समझ सकते हैं कि अगर आपकी पोस्टिंग गाउं में हुई है विलेज में हुई है तो आप जब अधर डिस्टिक्स में ट्रांसपर होके जाएगे तो आपके जो सकूल का आवेंटन होगा वहाँ पर भी विलेज गाउं का ही सकूल आपको मिलेगा ठीक इसी तरीके से अगर आप नगरी हैं अर्था सहर के टच में हैं रोट से लगे हुए इस तरीके का आपके स्कूल है तो आप नगर में आएगे जनरली नगर डिसाइड जो है आपका मुख्यालह से 10 किलोमेटर की दूरी के अनुसार जो है चुना जाता है अगर आपका विद्यालय जो आपका मुख्यालय होता है जिला वहां से अगर 10 किलोमेटर की रेंज में है तो वो आपका नगरी मान लिया जाता है अगर उससे उपर है तो ग्रामी मान लिया जाता है तो इस तरीके से अगर आप की जिस तरीके से पोस्टिंग जिस जनपत में तीसरी विशंगति के उगर हम समझें तो जीन अध्यापकोदारा अस्थानांत्रन आविदन पत्र में पद नाम विद्यालय का नाम तुरुटी फूर्ण अंकित किया गया है उनके संबंद में दो दिन के भीतर ऐसे अध्यापकों के संबंद में संबंधित नहां अस्थानांत्रन के पूर्व कार्यत्र रहे हैं के संबंद में प्रमानपत्र पराप्त कर लिया जाए उक्त आश्रय का प्रमानपत्र पराप्त कर सुचना एन आईसी को उपलब्द कराते हुए ऐसे अध्यापकों के संबंद में सुचना सही करने है तो एन आईसी से अनरोध करने का कष्ट करें यदि अध्यापक प्रात्मिक विद्याले में तैनात हैं तो अस्थानात्री जनपद में उसे प्रात्मिक विद्याले में तैनात किया जाएगा तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि वहवदी राजेंद्र सिंग संयुक्त सचिव तीसरे विशंगती का आपने सिंपल तरीके से आप अर्था समझ गए हैं कि अगर आप प्राइमेरी में आपकी पोस्टिंग हैं आप प्राइमेरी के असेशन टीचर हैं साहय कध्यापक है या प्राइमेरी के अप हेड़ मास्टर जी हैं तो आपको प्राइमरी स्कूल अस्थानातित होने के बाद जन्रपत में मिलेगा और अगर आप उच्छ परात्मी के यूपियस के अगर आप असेशन टीचर साहय कध्यापक हैं या हेड़ टीचर हैं प्रधाना द्यापक जी तो आपको उच्छ परात्मी विद्याला ही वहां पर मिलेगा तो इस तरीके से तीन विशंगतियों के बारे में आपको आदेश मिला है तो आपने